नमस्कार दोस्तों, मैं विकास त्रिवेदी आपके अपने YouTube channel Vikas study circle पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम SSC GD का जो हमारा exam January 2023 में आयोजित किया जा रहा है और आज तक जितनी भी शिफ्टों में ये पेपर आयोजित किया जा चुका है उनकी सभी शिफ्टों में पूछे गए gs के प्रश्नों को लेकर आए हैं दोस्तों, और उसके साथ में हम लोग अन्य संभावित प्रश्नों पर भी चर्चा करेंगे। तो दोस्तों वीडियो के साथ अंत तक बने रहिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों शुरू करते हैं आज का अपना पहला क्वेश्चन। दोस्तों हमारा पहला क्वेश्चन ये पूछा गया था कि किस साम्राज्य की स्थापना हरिहर एवं बुक्का ने की थी। दोस्तों किस साम्राज्य की स्थापना हरिहर एवं बुक्का ने की थी? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा विजयनगर। दोस्तों विजयनगर साम्राज्य की स्थापना 1336 ईस्वी में, 1336 ईस्वी में हरिहर एवं बुक्का नामक दो भाइयों ने की थी। दोस्तों अगर हम लोग बात करें कि ये विजयनगर जो साम्राज्य था इसकी राजधानी क्या थी, तो इसकी राजधानी दोस्तों थी हम्पी। हम्पी दोस्तों इसकी राजधानी थी विजयनगर साम्राज्य की। और इसकी भाषा क्या थी? तो तेलुगु। विजयनगर साम्राज्य की भाषा क्या थी? तो तेलुगु थी दोस्तों। और विजयनगर का अर्थ क्या होता है? तो जीत का शहर, जीत का शहर। दोस्तों इसकी स्थापना किसने की? तो हरिहर एवं बुक्का ने। कब की? तो 1336 ईस्वी में की। और दोस्तों इसकी राजधानी क्या थी? तो हम्पी। और इसकी राजकीय भाषा क्या थी? तो तेलुगु थी। और इसका अर्थ क्या होता है? तो जीत का शहर। उसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश दिया। दोस्तों कब दिया या कहाँ दिया था? तो दोस्तों बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश सारनाथ में दिया। दोस्तों बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश सारनाथ में दिया। और दोस्तों ये उपदेश उन्होंने पाली भाषा में दिया। बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश सारनाथ में दिया और पाली भाषा में दिया दोस्तों। और इन्हें प्रथम उपदेश को दोस्तों क्या कहा गया है बौद्ध ग्रंथों में? तो धर्म चक्र प्रवर्तन। बौद्ध ग्रंथों में दोस्तों प्रथम उपदेश को कहा गया है धर्म चक्र प्रवर्तन। धर्म चक्र प्रवर्तन कहा गया है दोस्तों। और अगर बात करें बुद्ध की तो आप लोग जानते हैं दोस्तों एशिया का ज्योतिपुंज, एशिया का ज्योतिपुंज या लाइट ऑफ एशिया के नाम से दोस्तों जाना जाता है गौतम बुद्ध को। और दोस्तों पहला उपदेश इन्होंने सारनाथ में दिया, जिसे बौद्ध ग्रंथों में धर्म चक्र प्रवर्तन कहा गया है। और दोस्तों इन्होंने सर्वाधिक उपदेश कहाँ दिए? तो कोसल देश की राजधानी, कोसल देश की राजधानी श्रावस्ती में, कोसल देश की राजधानी श्रावस्ती में सर्वाधिक उपदेश दिए। और पहला उपदेश दोस्तों इन्होंने किस भाषा में दिया था? तो पाली भाषा में। उसके बाद दोस्तों अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों क्या पूछा गया? कुचिपुड़ी नृत्य किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? तो दोस्तों कुचिपुड़ी नृत्य किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? तो आंध्र प्रदेश का है। दोस्तों शास्त्रीय नृत्य से हर शिफ्ट में प्रश्न पूछा जा रहा है। और आप लोग जानते हैं दोस्तों भारत में कुल 8 शास्त्रीय नृत्य हैं। भारत में कुल 8 शास्त्रीय नृत्य हैं। उनमें से दोस्तों कुचिपुड़ी जो है वो आंध्र प्रदेश राज्य से संबंधित है। मोहिनीअट्टम मोहिनीअट्टम और कथकली, मोहिनीअट्टम और कथकली जो दो ये शास्त्रीय नृत्य हैं दोस्तों, ये केरल राज्य से संबंधित हैं। भरतनाट्यम, भरतनाट्यम दोस्तों ये तमिलनाडु तमिलनाडु राज्य से संबंधित है। और दोस्तों अगर बात करें हम लोग सत्रिया, सत्रिया दोस्तों ये असम राज्य से संबंधित शास्त्रीय नृत्य है। उसके बाद दोस्तों ओडिसी, ओडिसी जो शास्त्रीय नृत्य है ये उड़ीसा राज्य से संबंधित है। उसके बाद दोस्तों मणिपुरी, मणिपुरी जो शास्त्रीय नृत्य है ये मणिपुर से संबंधित है। और दोस्तों उसके बाद आता है कथक, कथक दोस्तों जो शास्त्रीय नृत्य है वो उत्तर भारत का शास्त्रीय नृत्य है। तो भारत में कुल शास्त्रीय नृत्यों की संख्या कितनी है? तो आठ है। और दोस्तों आठों को हमने आपको बता दिया है कि किस राज्य से कौन सा शास्त्रीय नृत्य संबंधित है। तो दोस्तों उसके बाद अगला प्रश्न पूछा गया था, निम्नलिखित में से किस ग्रह को पीला ग्रह कहा जाता है? दोस्तों अभी आपको आगे आने वाली शिफ्टों में जो प्रश्न रिपीट हुए हैं वो भी आपको दिखाएंगे। दोस्तों शुक्र ग्रह से हर शिफ्ट में लगभग प्रश्न रिपीट हुआ है। निम्नलिखित में से किस ग्रह को पीला ग्रह कहा जाता है? तो हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? <coughs> शुक्र। तो दोस्तों पीला ग्रह किसे कहा जाता है? तो शुक्र को पीला ग्रह कहा जाता है। अगर बात करें चमकीला ग्रह किसे कहा जाता है? तो दोस्तों चमकीला ग्रह भी शुक्र को कहा जाता है, चमकीला ग्रह भी शुक्र को कहा जाता है। सांझ का तारा या भोर का तारा, दोस्तों सांझ का तारा या भोर का तारा भी शुक्र ग्रह को कहा जाता है। उसके बाद दोस्तों सबसे गर्म ग्रह कौन सा है? तो शुक्र ग्रह है दोस्तों सबसे गर्म ग्रह। पृथ्वी की बहन किसे कहा जाता है? तो दोस्तों शुक्र ग्रह होगा, पृथ्वी की बहन भी। और पृथ्वी का सबसे निकटतम ग्रह कौन सा है? तो दोस्तों शुक्र ग्रह होगा। तो दोस्तों उसके बाद अगर बात करें पीला ग्रह शुक्र है, लाल ग्रह कौन सा है? तो मंगल को दोस्तों लाल ग्रह कहा जाता है, मंगल को लाल ग्रह कहा जाता है। वरुण को हरा ग्रह कहा जाता है, वरुण को हरा ग्रह कहा जाता है। और पृथ्वी को नीला ग्रह कहा जाता है। तो दोस्तों शुक्र ग्रह से जितने भी क्वेश्चन बनते हैं वो सभी हमने आपको बता दिए हैं कि चमकीला ग्रह, पृथ्वी की बहन, पृथ्वी का निकटतम सबसे गर्म ग्रह या सांझ का तारा, भोर का तारा, पीला ग्रह, ये सभी दोस्तों शुक्र ग्रह को कहा जाता है। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन हमारा है कि पानीपत की तीसरी लड़ाई किस वर्ष लड़ी गई थी? तो दोस्तों पानीपत की तीसरी लड़ाई 1761 ईस्वी में लड़ी गई थी। दोस्तों 1761 ईस्वी में पानीपत की तीसरी लड़ाई लड़ी गई। और दोस्तों ये युद्ध किसके मध्य हुआ था? तो अहमद शाह अब्दाली, अहमद शाह अब्दाली और मराठों के मध्य। दोस्तों इसमें मराठों की हार हुई थी। और ये युद्ध हुआ कब था? तो 1761 ईस्वी में। उसके बाद दोस्तों पानीपत के अगर प्रथम युद्ध की बात करें तो प्रथम युद्ध पानीपत का 1526 ईस्वी में हुआ। पानीपत का प्रथम युद्ध 1526 ईस्वी में हुआ और ये युद्ध दोस्तों बाबर और इब्राहिम लोदी के मध्य हुआ था। इसमें दोस्तों बाबर विजय हुआ था और इब्राहिम लोदी की हार हुई थी। उसके बाद दोस्तों 1556 ईस्वी में पानीपत की द्वितीय लड़ाई हुई। पानीपत की द्वितीय लड़ाई 1556 ईस्वी में हुई और ये दोस्तों अकबर और हेमू के मध्य हुई। दोस्तों अकबर और हेमू के मध्य पानीपत की दूसरी लड़ाई हुई।
इसमें दोस्तों अकबर की सेना का नेतृत्व किसने किया था? तो बैरम खां ने। बैरम खां ने दोस्तों अकबर की सेना का नेतृत्व किया था। और पानीपत की तीसरी लड़ाई दोस्तों सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में अहमद शाह अब्दाली और मराठों के मध्य हुई थी। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन, <coughs> अगला क्वेश्चन हमारा है, भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद भारत की आकस्मिकता निधि से संबंधित है? तो इसमें दोस्तों हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? अनुच्छेद दो सौ सड़सठ। दोस्तों अनुच्छेद दो सौ सड़सठ भारत की आकस्मिक निधि से संबंधित है। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन पूछा गया था, क्वेश्चन नंबर सात हमारा है कि आईपीएल 2022 का विजेता कौन था? तो दोस्तों आईपीएल 2022 का विजेता कौन था? तो गुजरात टाइटंस विजेता रहा। और उपविजेता की अगर बात करें तो राजस्थान रॉयल्स। दोस्तों राजस्थान रॉयल्स जो था वो उपविजेता रहा। और इसमें दोस्तों ऑरेंज कैप जो थी वो ऑरेंज कैप जोस बटलर को मिली। दोस्तों जोस बटलर को ऑरेंज कैप मिली थी, पर्पल कैप युजवेंद्र चहल को मिली थी। और दोस्तों इसका टाइटल स्पॉन्सर आईपीएल 2022 का टाटा था। टा, टाटा जो था वो टाइटल स्पॉन्सर था दोस्तों। और इसका फाइनल मैच जो था वो दोस्तों खेला गया था नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में। और इसका विजेता कौन था? तो गुजरात टाइटंस था। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन पूछा गया था, हाल ही में श्रीलंका के राष्ट्रपति गोटाबाया राजपक्षे ने इस्तीफा दे दिया है, श्रीलंका की राजधानी क्या है? तो दोस्तों गोटाबाया राष्ट्रपति जो थे श्रीलंका के, इन्होंने इस्तीफा दे दिया है। और श्रीलंका की राजधानी क्या है? तो श्री जयवर्धनेपुरा कोट्टे। दोस्तों श्रीलंका की नई राजधानी है श्री जयवर्धनेपुरा कोट्टे। दोस्तों ये श्री जयवर्धनेपुरा कोट्टे जो है ये प्रशासनिक राजधानी बनाई गई है। और इसकी दोस्तों जो पुरानी राजधानी कोलंबो थी उसे न्यायिक राजधानी बनाया गया है। दोस्तों कोलंबो न्यायिक राजधानी है और जो प्रशासनिक राजधानी है वो श्री जयवर्धनेपुरा कोट्टे है। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन पूछा गया था, यूक्रेन के राष्ट्रपति के रूप में किसे चुना गया है? तो दोस्तों यूक्रेन के राष्ट्रपति के रूप में वोलोडिमिर जेलेंस्की को। दोस्तों वोलोडिमिर जेलेंस्की को यूक्रेन के राष्ट्रपति के रूप में चुना गया है। और दोस्तों यूक्रेन की अगर राजधानी की बात करें तो यूक्रेन की राजधानी है कीव। यूक्रेन की राजधानी है कीव। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन पूछा गया था, विश्व खुशहाली सूचकांक 2022 के अनुसार भारत कौन से स्थान पर है? तो दोस्तों विश्व खुशहाली सूचकांक में भारत 136, दोस्तों 136 हमारा राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन पूछा गया था, तुलसी का वैज्ञानिक नाम है। तुलसी का वैज्ञानिक नाम है, तो दोस्तों इसमें हमारा राइट आंसर ओसिमम टेनुइफ्लोरम। दोस्तों ओसिमम टेनुइफ्लोरम ये तुलसी का वैज्ञानिक नाम है। दोस्तों अगर अन्य वैज्ञानिक नाम की बात करें जैसे धान का, तो दोस्तों धान का वैज्ञानिक नाम ओराइजा सटाइवा है। दोस्तों ओराइजा सटाइवा धान का वैज्ञानिक नाम है। मक्का का जियामेज है, मक्का का जियामेज है। गाय का बास इंडिकस है। गेहूँ का ट्रिटिकम एस्टिवम है। दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और दोस्तों जो अन्य संभावित प्रश्न है बहुत ध्यान से देखते चलना, इन्हीं से प्रश्न दोस्तों पूछे जाने की संभावना बहुत ज़्यादा है। तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों।
अगला क्वेश्चन दोस्तों पूछा गया था, सरहुल उत्सव कब मनाया जाता है? दोस्तों सरहुल उत्सव कब मनाया जाता है, कहाँ मनाया जाता है? दोस्तों यहाँ पर होगा कहाँ मनाया जाता है, तो ये झारखंड में मनाया जाता है। दोस्तों सरहुल उत्सव झारखंड में मनाया जाता है। उसके बाद दोस्तों अगर हम लोग बात करें पोंगल की, तो पोंगल तमिलनाडु में मनाया जाता है। दोस्तों पोंगल, पोंगल तमिलनाडु में मनाया जाता है। ओणम की बात करें तो ओणम केरल में मनाया जाता है। उसके बाद दोस्तों बथकुम्मा जो है वो तेलंगाना में मनाया जाता है। सिग्मो फेस्टिवल गोवा में मनाया जाता है। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन था, अगला क्वेश्चन पूछा गया कि भारत में पहली बार जनगणना कब हुई थी? तो दोस्तों भारत में पहली बार जनगणना कब हुई थी? तो अट्ठारह सौ बहत्तर ईस्वी में। दोस्तों अट्ठारह सौ बहत्तर ईस्वी में भारत में पहली जनगणना हुई और ये दोस्तों किसके शासनकाल में हुई? तो लॉर्ड मेयो। किसके शासनकाल में? तो लॉर्ड मेयो के शासनकाल में भारत में पहली जनगणना हुई। और दोस्तों प्रश्न अगर पूछ दिया जाए कि भारत में पहली नियमित जनगणना, भारत में पहली नियमित जनगणना कब हुई? तो अट्ठारह सौ इक्यासी में। अट्ठारह सौ इक्यासी में दोस्तों भारत में पहली नियमित जनगणना हुई और ये दोस्तों किसके शासनकाल में हुई? तो लॉर्ड रिपन के शासनकाल में। दोस्तों लॉर्ड रिपन के शासनकाल में भारत में पहली नियमित जनगणना हुई और लॉर्ड मेयो के शासनकाल में भारत में पहली जनगणना हुई। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया था, अगस्त 2022 में उत्तराखंड के ब्रांड एम्बेसडर कौन थे? तो दोस्तों अगस्त 2022 में उत्तराखंड के ब्रांड एम्बेसडर कौन थे? तो ऋषभ पंत थे दोस्तों। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन पूछा गया, राष्ट्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो दोस्तों ये लखनऊ में स्थित है। राष्ट्र, राष्ट्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो लखनऊ में स्थित है। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन पूछा गया था, 2000 रुपये के नोट के पीछे की तरफ क्या छपा है? दोस्तों 2000 रुपये के नोट के पीछे की तरफ क्या छपा है? तो इसमें दोस्तों हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो मंगलयान। दोस्तों मंगलयान जो है वो 2000 रुपये के नोट के पीछे छपा है। 10 रुपये के नोट के पीछे दोस्तों क्या छपा है? तो कोणार्क का सूर्य मंदिर। दोस्तों कोणार्क का सूर्य मंदिर 10 रुपये के नोट के पीछे छपा हुआ है। 50 रुपये के नोट के पीछे दोस्तों हम्पी का रथ मंदिर छपा हुआ है। 100 रुपये की नोट पर दोस्तों रानी की वाव, दोस्तों रानी की वाव जो है वो 100 रुपये के नोट के पीछे छपी हुई है। 200 रुपये के नोट के पीछे दोस्तों सांची का स्तूप, दोस्तों सांची का स्तूप 200 रुपये के नोट के पीछे छपा हुआ है। और बात करें अगर 500 रुपये नोट की तो दोस्तों इसके पीछे लाल किला बना हुआ है। उसके बाद दोस्तों अगला प्रश्न पूछा गया था, विजय हजारे ट्रॉफी 2017 का विजेता निम्नलिखित में कौन था? तो दोस्तों विजय हजारे ट्रॉफी जो 2017 में हुई उसका विजेता कौन रहा? तो इसमें हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? तमिलनाडु। और दोस्तों इसमें उपविजेता कौन रहा था? तो बंगाल रहा था। दोस्तों उपविजेता बंगाल रहा था। दोस्तों ये सभी पूछे गए प्रश्न हैं। अगर आप लोगों के जो भी दोस्त लोग पेपर देने गए हैं उनसे पूछना, यही प्रश्न इसी तरीके से पूछे गए थे, सेम वही क्वेश्चन है दोस्तों।
उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन पूछा गया था, भारत का सुदूर उत्तरी बिंदु कौन सा है? तो दोस्तों भारत का सुदूर उत्तरी बिंदु कौन सा है? तो इंदिरा काल है दोस्तों। अगर बात करें हम लोग दक्षिणी बिंदु कौन सा है भारत का, तो दोस्तों इंदिरा पॉइंट, इंदिरा पॉइंट दोस्तों ये भारत का दक्षिणी बिंदु है। उसके बाद दोस्तों अगर पूर्वी बिंदु की बात करें तो किबिथू। दोस्तों भारत का सबसे पूर्वी बिंदु कौन है? तो किबिथू, किबिथू है दोस्तों, और ये अरुणाचल प्रदेश में पड़ता है दोस्तों। अगर उसके बाद दोस्तों बात करें कि सबसे पश्चिमी बिंदु कौन सा है, तो सरक्रीक, ये दोस्तों गुजरात में पड़ता है। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन पूछा गया था, कलिंग युद्ध के बाद किस राजा ने बौद्ध धर्म ग्रहण किया? तो दोस्तों कलिंग युद्ध के बाद किस राजा ने बौद्ध धर्म ग्रहण किया? तो अशोक ने। दोस्तों कलिंग युद्ध 261 ईसा पूर्व में, दोस्तों 261 ईसा पूर्व में कलिंग युद्ध हुआ था। और दोस्तों ये युद्ध अशोक, अशोक ने अपने अभिषेक के आठवें वर्ष लड़ा। अपने अभिषेक के आठवें वर्ष अशोक ने कलिंग पर आक्रमण किया और कब किया? तो 261 ईसा पूर्व में दोस्तों। और उस समय दोस्तों कलिंग की राजधानी तोसली पर अधिकार कर लिया था अशोक ने, और उसी के बाद दोस्तों इन्होंने बौद्ध धर्म को ग्रहण किया था। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन आप देख सकते हैं कि ये क्वेश्चन दोस्तों इसके पहले भी शुक्र ग्रह से आया था, तब भी दोस्तों उसमें पूछा गया था कि पीला ग्रह कौन सा है, और इसमें दोस्तों पूछा गया है कि चमकीला ग्रह। तो दोस्तों अभी हमने आपको बताया था कि चमकीला ग्रह, पीला ग्रह, भोर का तारा, सांझ का तारा, पृथ्वी का निकटतम, ये सभी दोस्तों शुक्र ग्रह है। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन पूछा गया था, निम्नलिखित कौन, निम्नलिखित में से कौन गुजरात का पशु व्यापार उत्सव है? दोस्तों गुजरात का पशु व्यापार उत्सव कौन था, कौन सा है? तो दोस्तों ये हो जाएगा हमारा राइट आंसर वोथा मेला। वोथा मेला दोस्तों जो है वो गुजरात का पशु उत्सव है। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन पूछा गया था, मधुमक्खी पालन कहलाता है। तो दोस्तों मधुमक्खी पालन क्या कहलाता है? तो एपीकल्चर कहलाता है। दोस्तों मधुमक्खी पालन के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो एपीकल्चर कहते हैं। अगर दोस्तों पिसीकल्चर की बात करें तो पिसीकल्चर में दोस्तों मत्स्य पालन किया जाता है, मत्स्य पालन का अध्ययन पिसीकल्चर कहलाता है। रेशम कीट पालन का अध्ययन दोस्तों सेरीकल्चर कहलाता है। पिसीकल्चर दोस्तों क्या कहलाता है? तो मत्स्य पालन, मत्स्य पालन दोस्तों पिसीकल्चर कहलाता है। और दोस्तों रेशम कीट पालन क्या कहलाता है? तो रेशम कीट पालन दोस्तों सेरीकल्चर, सेरीकल्चर में रेशम कीट पालन का अध्ययन किया जाता है। माइकोलॉजी में दोस्तों कवकों का अध्ययन किया जाता है। फाइकोलॉजी में शैवालों का। दोस्तों माइकोलॉजी में कवकों का और फाइकोलॉजी में शैवालों का अध्ययन किया जाता है। और पोमोलॉजी में दोस्तों फलों का अध्ययन किया जाता है। पोमोलॉजी में फलों का अध्ययन किया जाता है। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन पूछा गया था, फीफा विश्व कप 2022 का उद्घाटन समारोह नवंबर 2022 में किस देश में आयोजित किया गया? तो इसमें दोस्तों हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो कतर में। दोस्तों कतर में फीफा विश्व कप 2022 का उद्घाटन समारोह आयोजित किया गया। और ये दोस्तों विश्व कप दो, 2022 में फीफा का हुआ है। ये कौन सा संस्करण था? तो ये दोस्तों बाईसवां संस्करण था, बाईसवां संस्करण था। और इसमें दोस्तों विजेता कौन रहा? तो विजेता अर्जेंटीना रहा। दोस्तों अर्जेंटीना विजेता रहा। और उपविजेता कौन रहा? फ्रांस रहा। दोस्तों अर्जेंटीना के कैप्टन लियोनेल मेसी थे, जिन्हें गोल्डन बॉल के अवार्ड से अवार्ड दिया गया। दोस्तों लियोनेल मेसी अर्जेंटीना के कैप्टन थे, इन्हें गोल्डन बॉल अवार्ड दिया गया। और गोल्डन बूट दोस्तों किलियन एम्बापे, किलियन एम्बापे को दोस्तों गोल्डन बूट अवार्ड दिया गया। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो बहुत अच्छे समझ आ रहा होगा। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन पूछा गया था, सौर सेल का उपयोग किसे परिवर्तित करने के लिए किया जाता है? दोस्तों सौर सेल का उपयोग किसे परिवर्तित करने के लिए किया जाता है? तो इसमें दोस्तों हमारा राइट आंसर हो जाएगा सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने के लिए सौर सेल का उपयोग किया जाता है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों अगर डायनेमो की बात करें, डायनेमो की बात करें तो ये दोस्तों यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। दोस्तों डायनेमो जो है वो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। माइक्रोफोन, दोस्तों माइक्रोफोन जो है, ये हमारा माइक्रोफोन जो है वो ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, माइक्रोफोन ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर सौर सेल पूछा गया था, आगे आने वाले जो exam है उसमें विद्युत सेल भी पूछ सकता है। तो दोस्तों विद्युत सेल का उपयोग किसको परिवर्तित करने के लिए किया जाता है? तो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, विद्युत सेल का उपयोग रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने के लिए किया जाता है। उसके बाद दोस्तों सितार, सितार का उपयोग दोस्तों यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में, यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में परिवर्तित करता है सितार। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन पूछा गया था, मौलिक अधिकारों को किस देश के संविधान से उद्धत किया गया है? दोस्तों मौलिक अधिकारों को किस देश के <coughs> संविधान से लिया गया है? तो इसमें दोस्तों हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो अमेरिका। दोस्तों अमेरिका के संविधान से मौलिक अधिकारों को उद्धत किया गया है। अगर बात करें हम लोग कि मौलिक कर्तव्य दोस्तों, तो मौलिक कर्तव्य किस देश से लिए गए हैं? तो दोस्तों ये रूस के, रूस के संविधान से दोस्तों मौलिक कर्तव्य लिए गए हैं। दोस्तों राज्य के नीति निदेशक तत्व यानी डीपीएसपी, ये दोस्तों आयरलैंड से लिए गए हैं। डीपीएसपी राज्य के नीति निदेशक तत्व आयरलैंड से लिए गए हैं। दोस्तों समवर्ती सूची का प्रावधान, समवर्ती सूची का प्रावधान ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। एकल नागरिकता का प्रावधान ब्रिटेन से लिया गया है। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन पूछा गया था, संगमरमर का रासायनिक सूत्र है। तो दोस्तों संगमरमर का रासायनिक सूत्र क्या है? तो सी ए सी ओ थ्री। दोस्तों सी ए सी ओ थ्री ये संगमरमर का रासायनिक सूत्र है। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन पूछा गया था, रेशम के उत्पादन की शुरुआत किस देश से हुई? तो दोस्तों रेशम के उत्पादन की शुरुआत चीन से हुई है। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन पूछा गया था, January 2023 तक मेघालय के वर्तमान राज्यपाल कौन है? तो दोस्तों January 2023 तक मेघालय के वर्तमान राज्यपाल कौन है? तो brigadier doctor B D Mishra. दोस्तों brigadier doctor B D Mishra January 2023 तक मेघालय के वर्तमान राज्यपाल हैं। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन पूछा गया था, प्रथम पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या थी? दोस्तों प्रथम पंचवर्षीय <coughs> योजना की अवधि क्या थी? तो उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी तक ये दोस्तों प्रथम पंचवर्षीय योजना चली। और ये दोस्तों प्रथम पंचवर्षीय योजना जो थी वो हेराड डोमर मॉडल पर आधारित थी। ये दोस्तों किस मॉडल पर आधारित थी? तो हेराड, हेराड डोमर मॉडल पर, हेराड डोमर मॉडल पर दोस्तों प्रथम पंचवर्षीय योजना आधारित थी। उसके बाद दोस्तों अगर द्वितीय पंचवर्षीय योजना की हम लोग बात करें तो द्वितीय पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ छप्पन से उन्नीस सौ छप्पन से इकसठ तक चली। उन्नीस सौ छप्पन से इकसठ तक दोस्तों द्वितीय पंचवर्षीय योजना चली। और दोस्तों ये द्वितीय पंचवर्षीय योजना पीसी महालनोबिस, पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित थी। और इसी योजना के अंतर्गत दोस्तों दुर्गापुर, भिलाई, राउरकेला आदि इस्पात संयंत्र दोस्तों स्थापित किए गए थे द्वितीय पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत। और दोस्तों ये द्वितीय पंचवर्षीय योजना पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित थी। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि युद्ध अभ्यास, दोस्तों युद्ध अभ्यास किन दो देशों के बीच आयोजित एक संयुक्त सैन्य अभ्यास है? दोस्तों ये जो हमारा एक्सरसाइज युद्ध अभ्यास है ये किन दो देशों के बीच आयोजित एक संयुक्त सैन्य अभ्यास है? तो इसमें दोस्तों हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो भारत और यूएसए। दोस्तों भारत और यूएसए के बीच आयोजित किया जाता है युद्ध अभ्यास। दोस्तों ये एक्सरसाइज युद्ध अभ्यास जो है वो भारत और यूएसए के बीच आयोजित की जाती है। दोस्तों संप्रीत युद्ध अभ्यास जो है, संप्रीत युद्ध अभ्यास वो दोस्तों भारत और बांग्लादेश के मध्य आयोजित किया जाता है, भारत और बांग्लादेश के मध्य। सूर्य किरण जो है वो भारत नेपाल के मध्य आयोजित किया जाता है दोस्तों। उसके बाद अगला क्वेश्चन पूछा गया था, भारत के वर्तमान शिक्षा मंत्री हैं। तो दोस्तों भारत के वर्तमान शिक्षा मंत्री कौन है? तो धर्मेंद्र प्रधान दोस्तों ये भारत के वर्तमान शिक्षा मंत्री हैं। अगर दोस्तों गृह मंत्री की बात करें तो वर्तमान में गृह मंत्री दोस्तों वर्तमान में गृह मंत्री हमारे कौन है? तो राजनाथ सिंह है दोस्तों, राजनाथ सिंह है। वित्त मंत्री कौन है? तो निर्मला सीतारमण है दोस्तों। वित्त मंत्री हमारी वर्तमान में कौन है? तो निर्मला सीतारमण है। उसके बाद दोस्तों <coughs> आयुष मंत्रालय के मंत्री कौन है? तो आयुष मंत्रालय के मंत्री दोस्तों सर्बानंद सोनोवाल। दोस्तों सर्बानंद सोनोवाल आयुष मंत्रालय के मंत्री हैं दोस्तों सर्बानंद सोनोवाल। उसके बाद बात करें अगर रेल मंत्री कौन है तो दोस्तों रेल मंत्री हमारे हैं अश्विनी वैष्णव। अश्विनी वैष्णव दोस्तों रेल मंत्री हैं। उसके बाद अगर बात करें विदेश मंत्री कौन है तो दोस्तों विदेश मंत्री हैं एस जयशंकर। एस जयशंकर दोस्तों विदेश मंत्री हैं। स्वास्थ्य मंत्री दोस्तों कौन है? तो स्वास्थ्य मंत्री हैं मनसुख मांडविया। दोस्तों मनसुख मांडविया जो है वो स्वास्थ्य मंत्री हैं। उसके बाद दोस्तों जल शक्ति मंत्रालय किसके पास है? तो जल शक्ति मंत्रालय दोस्तों गजेंद्र सिंह शेखावत के पास है। तो दोस्तों ये हमारे कुछ वर्तमान जो मंत्री हैं उनके वो रहे दोस्तों। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, पूछा गया था कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति के महाभियोग से संबंधित है? तो दोस्तों राष्ट्रपति के महाभियोग से संबंधित अनुच्छेद कौन है? तो अनुच्छेद इकसठ दोस्तों, ये राष्ट्रपति के महाभियोग से संबंधित है। और दोस्तों राष्ट्रपति का महाभियोग भी दोस्तों ये अमेरिका के संविधान से लिया गया है। अमेरिका के संविधान से दोस्तों ये राष्ट्रपति का महाभियोग भी लिया गया है। और अगर बात करें दोस्तों कि राष्ट्रपति का महाभियोग जो है वो तो अनुच्छेद इकसठ से संबंधित है, तो राष्ट्रपति के निर्वाचन के लिए निर्वाचक मंडल किस अनुच्छेद से संबंधित है? दोस्तों आगे आने वाली शिफ्टों में यह प्रश्न भी पूछा जा सकता है कि राष्ट्रपति के निर्वाचन के लिए निर्वाचक मंडल किस अनुच्छेद में है, तो उसमें हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? अनुच्छेद चौवन। अनुच्छेद चौवन में दोस्तों उल्लिखित है कि राष्ट्रपति के लिए निर्वाचन के लिए एक निर्वाचक मंडल होगा। उसके बाद दोस्तों राष्ट्रपति की योग्यताओं का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? तो राष्ट्रपति की योग्यताएँ दोस्तों अनुच्छेद अट्ठावन में वर्णित है। अनुच्छेद अट्ठावन में दोस्तों राष्ट्रपति की योग्यताएँ वर्णित है। और दोस्तों राष्ट्रपति का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? तो बावन, अनुच्छेद बावन में दोस्तों राष्ट्रपति का उल्लेख है। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि निम्नलिखित में से गांधी इरविन समझौते पर कब हस्ताक्षर किए गए? तो दोस्तों गांधी इरविन समझौते पर हस्ताक्षर कब किए गए? तो 5 मार्च 1931 को गांधी इरविन समझौते पर हस्ताक्षर किए गए। दोस्तों ये डेट कहीं-कहीं पर 4 मार्च भी लिखी है, कहीं-कहीं पर कुछ किताबों में 4 मार्च भी डेट लिखी हुई है, तो बहुत ध्यान से आप लोग देख लेना कि गांधी इरविन समझौता कब हुआ। तो 5 मार्च 1931 को दोस्तों गांधी इरविन समझौता हुआ। उसके बाद दोस्तों अगर बात करें हम लोग पूना पैक्ट, दोस्तों ये पूना पैक्ट कब हुआ? तो पूना पैक्ट हुआ था दोस्तों 24 सितंबर, 24 सितंबर 1932, 24 सितंबर 1932 को दोस्तों पुणे की यरवदा जेल में गांधी और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के मध्य 24 सितंबर 1932 को ये पूना पैक्ट हुआ था। तो दोस्तों गांधी इरविन समझौता 5 मार्च 1931, पूना पैक्ट 24 सितंबर 1932 को हुआ। दोस्तों चौरी चौरा कांड कब हुआ? तो 5 फरवरी 1922। दोस्तों 5 फरवरी 1922 को ये चौरी चौरा कांड हुआ। जलियांवाला बाग हत्याकांड दोस्तों कब हुआ? तो 13 अप्रैल 1919 को, 13 अप्रैल दोस्तों 1919 को जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ। उसके बाद दोस्तों अगर बात हम लोग करें कि साइमन कमीशन भारत कब आया, तो दोस्तों साइमन कमीशन भारत कब आया? तो तीन फरवरी, तीन फरवरी 1928 को दोस्तों साइमन कमीशन भारत आया। और दोस्तों ये भारत कहाँ आया? तो मुंबई में। दोस्तों मुंबई साइमन कमीशन भारत मुंबई में आया और ये कब आया था? तो 3 फरवरी 1928 को आया। उसके बाद दोस्तों Kakori train action, Kakori train action दोस्तों ये कब हुआ? तो 9 अगस्त 1925 को, 9 अगस्त 1925 को दोस्तों काकोरी ट्रेन एक्शन।
ये दोस्तों प्रश्न भी पूछे जा सकते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि गांधी इरविन समझौता पूछा जा चुका है। उसके बाद दोस्तों पूना पैक्ट भी पूछा जा सकता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो दोस्तों 24 सितंबर 1932 को गांधी और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के मध्य हुआ था। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि भारत के मूल संविधान में कुल कितने अनुच्छेद थे? तो दोस्तों भारत के मूल संविधान में कुल अनुच्छेद कितने थे? तो तीन सौ पचानवे। भारत के मूल संविधान में कुल अनुच्छेद तीन सौ पचानवे थे। कुल भाषाओं की अगर बात करें कि भारत के मूल संविधान में कुल भाषाएँ कितनी थी, तो चौदह, और वर्तमान में कितनी है? तो दोस्तों बाईस। तो भारत के मूल संविधान में कुल भाषाएँ चौदह थी, वर्तमान में <coughs> बाईस भाषाएँ हैं। और दोस्तों अगर बात करें कि भारत के मूल संविधान में अनुसूचियां कितनी थी, तो आठ थी, और वर्तमान में अनुसूचियां कितनी हैं, तो बारह हैं दोस्तों। तो दोस्तों उसके बाद अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि सत्रिया नृत्य से कौन संबंधित है? तो दोस्तों सत्रिया नृत्य से संबंधित कौन है? तो श्रीमंत शंकरदेव। दोस्तों श्रीमंत शंकरदेव सत्रिया नृत्य से संबंधित है। और दोस्तों ये किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? तो अभी हमने आपको बताया था असम राज्य का शास्त्रीय नृत्य है दोस्तों ये सत्रिया। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन पूछा गया था, चंद्रगुप्त मौर्य के समय भारत कौन आया था? तो दोस्तों चंद्रगुप्त मौर्य के समय मेगस्थनीज, और ये दोस्तों मेगस्थनीज सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था। तो दोस्तों सेल्यूकस निकेटर का राजदूत मेगस्थनीज चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भारत आया था। और दोस्तों मेगस्थनीज की सबसे फेमस पुस्तक कौन सी है? तो इंडिका। इंडिका पुस्तक के लेखक कौन दोस्तों हैं? तो मेगस्थनीज इंडिका पुस्तक का लेखक है। उसके बाद दोस्तों अगर हम लोग बात करें कि ह्वेनसांग, दोस्तों ये ह्वेनसांग किसके शासनकाल में भारत आया? तो दोस्तों ह्वेनसांग हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया था। दोस्तों फहयान, फहयान किसके शासनकाल में भारत आया? तो चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में फहयान भारत आया था। और दोस्तों इब्न बतूता भारत किसके शासनकाल में आया? तो दोस्तों ये इब्न बतूता भारत आया था मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में। दोस्तों मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में इब्न बतूता भारत आया था। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर के रूप में कार्य करने वाले एकमात्र प्रधानमंत्री कौन है? तो दोस्तों डॉक्टर मनमोहन सिंह। दोस्तों भारतीय रिजर्व बैंक के <coughs> गवर्नर के रूप में भी ये कार्य कर चुके थे और उसके बाद दोस्तों ये प्रधानमंत्री बने, तो डॉक्टर मनमोहन सिंह हमारा राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन पूछा गया था, विश्व ब्रेल दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों विश्व ब्रेल दिवस कब मनाया जाता है? तो इसमें हमारा राइट आंसर हो जाएगा चार जनवरी को। दोस्तों चार जनवरी को विश्व ब्रेल दिवस मनाया जाता है। और दोस्तों अगर बात करें तो पराक्रम दिवस, पराक्रम दिवस दोस्तों कब मनाया जाता है? तो तेईस जनवरी को। तेईस जनवरी को पराक्रम दिवस मनाया जाता है। स्टार्टअप दिवस दोस्तों, स्टार्टअप दिवस कब मनाया जाता है? तो ये दोस्तों सोलह जनवरी को मनाया जाता है। प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रवासी भारतीय दिवस दोस्तों नौ जनवरी को मनाया जाता है। और विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो दस जनवरी को। तो दोस्तों ये जनवरी के कुछ इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण दिवस थे दोस्तों।
उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन पूछा गया था, निम्नलिखित कौन ओयो रूम्स के संस्थापक हैं? दोस्तों निम्नलिखित में कौन ओयो रूम्स के संस्थापक हैं? तो इसमें हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो रितेश अग्रवाल। दोस्तों रितेश अग्रवाल जो हैं वो ओयो रूम्स के संस्थापक हैं। और दोस्तों अगर बात करें तो ओला के संस्थापक, दोस्तों ओला के संस्थापक कौन है? तो भाविश अग्रवाल। दोस्तों कंफ्यूज मत होना क्योंकि ओयो के रितेश अग्रवाल हैं और भाविश अग्रवाल ओला के हैं। तो दोस्तों ओला के भाविश अग्रवाल और ओयो रूम्स के तो रितेश अग्रवाल। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि फीफा विश्व कप 2022 की विजेता टीम के कप्तान कौन थे? अभी हमने दोस्तों आपको बताया कि फीफा विश्व कप 2022 का आयोजन कहाँ हुआ, तो कतर। दोस्तों कतर में हुआ। और दोस्तों विजेता कौन था? तो विजेता दोस्तों अर्जेंटीना रहा और अर्जेंटीना टीम के कैप्टन थे लियोनल मेसी। और उपविजेता कौन रहा? तो दोस्तों उपविजेता फ्रांस रहा था। और दोस्तों ये कौन सा संस्करण था? तो बाईसवां संस्करण था ये फीफा विश्व कप 2022 दोस्तों। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन पूछा गया था, विश्व का सबसे लंबा लिखित संविधान किस देश का है? तो दोस्तों विश्व का सबसे लंबा लिखित संविधान किस देश का है? तो भारत का है दोस्तों। उसके बाद अगला क्वेश्चन पूछा गया था, एक लोकसभा का पूर्ण कार्यकाल कितना होता है? तो दोस्तों लोकसभा का पूर्ण कार्यकाल कितना होता है? तो पाँच वर्ष का होता है। और दोस्तों लोकसभा का उल्लेख संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो इक्यासी में। संविधान के अनुच्छेद इक्यासी में दोस्तों लोकसभा का उल्लेख किया गया है और ये दोस्तों निम्न सदन है। और दोस्तों उच्च सदन कौन है? तो राज्यसभा है। और दोस्तों राज्यसभा का उल्लेख संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो अस्सी में है। और संसद का उल्लेख दोस्तों संविधान के अनुच्छेद उन्यासी में है। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि चालुक्य शासक पुलकेशियन द्वितीय के दरबारी कवि कौन थे? तो दोस्तों चालुक्य शासक पुलकेशियन द्वितीय जो था उसके दरबारी कवि कौन थे? तो रविकीर्ति। दोस्तों रविकीर्ति पुलकेशियन द्वितीय के दरबारी कवि थे। और दोस्तों हर्षवर्धन का दरबारी कवि कौन था? तो बाणभट्ट। दोस्तों हर्षवर्धन का दरबारी कवि कौन था? तो बाणभट्ट थे दोस्तों हर्षवर्धन के दरबारी कवि। और उसके बाद दोस्तों समुद्रगुप्त का दरबारी कवि कौन था? तो हरिसेन। समुद्रगुप्त का दरबारी कवि कौन था? तो हरिसेन था दोस्तों। उसके बाद अगला क्वेश्चन पूछा गया था, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की महिला साक्षरता दर कितनी है? तो दोस्तों 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की महिला साक्षरता दर कितनी है? तो पैंसठ पॉइंट पाँच परसेंट दोस्तों महिला साक्षरता दर भारत की है। और कब की? तो 2011 की जनगणना के अनुसार। और दोस्तों यहाँ पर अगर पूछ दिया जाए कि पुरुष, पुरुष साक्षरता कितनी है, तो दोस्तों पुरुष साक्षरता बयासी परसेंट। दोस्तों बयासी प्रतिशत पुरुष साक्षरता दर है। और अगर भारत की कुल साक्षरता की बात करें तो दोस्तों कुल साक्षरता चौहत्तर परसेंट। तो दोस्तों चौहत्तर परसेंट कुल साक्षरता भारत की, उसमें पुरुष की साक्षरता दोस्तों बयासी प्रतिशत और महिलाओं की साक्षरता पैंसठ पॉइंट पाँच परसेंट दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार। उसके बाद दोस्तों क्वेश्चन नंबर चौवालीस, किस मौसम में आप लू शब्द सुन सकते हैं? तो दोस्तों आप जानते हैं कि लू शब्द का प्रयोग ज़्यादा से ज़्यादा किया जाता है गर्मियों के मौसम में। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन पूछा गया था, सत्रिया किस राज्य का पारंपरिक हिंदू शास्त्रीय नृत्य है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? असम। दोस्तों अभी हमने ये क्वेश्चन फिर से रिपीट हुआ है, तो आप लोगों ने ये देखे होंगे कितने क्वेश्चन रिपीट हुए हैं। और तो दोस्तों इसके आगे की क्वेश्चन जो <coughs> पूछे गए हैं वो हम आपको अगली क्लास में पढ़ाएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद। और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।